कपिल और शालू एक ही कॉलेज में एक साथ एक ही क्लास में पढ़ते थे कपिल अपने पिता की तरह राजनीती में बेहद रुची रखता था और कॉलेज में छात्र नेता में सबसे प्रबल नाम था उसके पिता देश के केंद्र सरकार के मंत्रिमंडल में उच्च स्थान रखते थे कपिल जितना अधिक नेता में प्रबल था उतना ही वे लड़कियों का दिल जीतने में भी प्रबल रहता था उसकी छवी पूरे कॉलेज में बेहत उतीन पत पर रही वे पढ़ाई के साथ खेल में भी अवल रहा जब भी किसी भी शक्स को कॉलेज में कोई भी मुसीबत से सामना करना पढ़ता उसका हल मात्र कपिल के पास होगा कपिल का दिल नेतागिरी के अलावा किसी अन्य पर भी केंद्रित रहा उस केंद्र का नाम शालू था शालू बहुत ही खूपसूरत थी। वे अंग्रेजी डिक्षनरी में ब्यूटिफुल शब्द का सबसे प्रमुख व्याख्यान करती थी। शर्मीले स्वभाव की बोली सी सूरत ओडे शालू प्रेम की एक अलग प्रस्तुती पेश करती थी जो बेहत प्यारी थी। शालू मन ही मन कपिल को चाहती थी लेकिन वह कह नहीं पाती थी क्योंकि उसे यह डर था कि कहीं कपिल मना न कर दे क्योंकि कपिल बेहत अमीर घर से तालुक कत रखता था तो वहीं शालू एक सामान्य परिवार की बेटी थी। एक दिन शालू कॉलिज से घर की ओर जा रही थी रास्ते में उसे कपिल मिला दोनों की नजरे एक दूसरे को देखने लगी जैसे कई जन्मों की बात कर रही हो। फिर कुछ मिंटों के बाद दोनों ने एक दूसरे से नजर हटाई और नीचे की ओर जुकाई कपिल बाइक पर अलग दिशा निकल रहा था तो वहीं शालू अलग दिशा। दोनों एक दूसरे से काफी दूर हो गए थे तभी शालू को कुछ लोग छेडने लगे जो कॉलेज के ही थे। शालू काफी घबरा गई और वहां से तेज रफ्तार में डौडने लगी। कपिल को अचानक से शालू के पास कोई काम याद आ गया वह मुणा और अपनी बाइक की तेजी से शालू की तरफ लेकिन वहां अचम्बित रह गया जब देखा कि शालू वहां मौजूद नहीं थी। कपिल को वही लड़के दिखे कपिल को उन्हें देखकर यहां आभास हो गया था कि शालू के साथ कुछ हरकत कर रहे होंगे जरूर। वह वही रुका रहा और उन लड़कों से बात करके उन्हें सभी को भेज दिया। कॉलेज के सब लड़के कपिल से डरते थे। क्योंकि वहां किसी के साथ भी अन्याय नहीं सहन कर सकता था। जैसे ही वहां गए कपिल ने शालू को ढूंदने की कोशिश करी लेकिन वहां काफी देर तक नहीं मिली। परंदू जैसे ही वह वापस जा रहा था तभी उसको कुछ रोने की आवाज आने लगी। यहां आवाज एक गली से आ रही थी। कपिल ने उस गली के तरफ मुर कर देखा तो शालू को पाया। शालू काफी भैभीब थी। कपिल ने उसे अपने बाहों में ले लिया और उसे भरोसा दिलाया कि वहां उसे कुछ नहीं होने देगा। समय बीतने लगा और दोनों के प्रेम को अब नए रिष्टे की दोर में बांधने की बाते होने लगी। शालू और कपिल दोनों का विवा होना नक्की हुआ। शालू ने बताया वहां अनात है उसका कोई नहीं। वहां अकेली रहती है घर पर। इस पर कईयों ने कपिल के घर से आपत्ती दर्ज करी। लेकिन कपिल का शालू के प्रती प्यार देखकर वह शादी कराने को राजी हो गए उनकी जोर शोर में शादी संपन्न हुई दोनों एक दूसरे में बेहत खुश थे पांच अगस्त इस तारीक का प्लान बना कर दोनों अपना हनीमून मनाने उत्तरांचल प्रदेश के शहर पहुँचे उत्तरांचल प्रदेश के प्रसिद रेस्टोरेंट पैराडाइस में अपने प्यार भरेक्षन बिताने के लिए वे वहां के मैनेजर से एक कमरा लेते हैं कपिल ने शालू से कमरा चुनने को कहा वहार रेस्टोरेंट पाँच मन्जिला था शालू ने सुझाब दिया कि कमरा तीसरे मन्जिल पर ही लेंगे ऐसा उसने इसलिए कहा था क्योंकि रेस्टोरेंट के तीसरे मन्जिल से पहाडों का बेहत मनमोहब द्रिश्य नजर आता था इसी कारण तीसरी मन्जिल के कमरे महंगे भी होते थे और जल्दी फूल भी हो जाते थे मैनेजर ने उन्हें 304 नंबर की चाबी दी और वेटर को बुलाया ताकि वहा सामान लेकर जा सके लेकिन शालू उस मैनेजर से जिद्द करते हुए कहने लगी कि उसे 308 नंबर की चाबी चाहिए मैनेजर में उन्हें मना किया और कहा कि वहा कमरा अभी रेनोवेशन होना है लेकिन शालू बार बार वही कमरा खुलवाने के लिए बोलती रही कपिल भी शालू के प्यार में उसकी जिद्द को खूरी कराने के लिए मैनेजर से गुहार लगाई खुलवाने को शुरू में तो मैनेजर नहीं माना अंत में उसे भी मानना पड़ा क्योंकि कपिल ने ज्यादा धन लाब देने का वाइदा किया था दोनों कमरे में एक दूसरे को नहार रहे थे साथ ही साथ पहाडों को भी जो उत्तरांचल प्रदेश की खूबसूर्ती को बखूबी दर्शा रहे थे जैसे ही दोनों एक दूसरे के प्यार में दूब रहे थे और सारी हदे पार करने की ओर बढ़ रहे थे तभी एक अजीब सी आवाज ने दस्तक दी कपिल ने पहले कमरे के हर एक कोने में देखा कि कहीं कोई खिड की खुली न रह गई हो वह उठा लेकिन खिड की कोई भी नहीं खुली थी पर फिर भी उसे किसी के चलने की आवाज पूरे कमरे में सुनाई दे रही थी वह दर के मारे बेड पर दिर्पर देखने लगा लेकिन वह देखकर अचम्बित रह गया वहा शालू मौजूद नहीं थी वह दर की सीमा को लांग चुका था पूरे कमरे में वहा अप शालू चलाने लगा कमरे के बाहर जाने की कोशिश करता लेकिन कमरा मानों किसी ने बाहर से बंद कर दिया हो यह सहली बाहर था कि कपिल डर के मारे रोने लगा हो अचानक से उसे कमरे के बाथरूम से पानी चलने की आवाज आती है वह दोड़ते हुए बाथरूम के तरफ पहुचता है कपिल, जानो कहां ढून रहे हो मुझे, आओ मेरे पास. शालू की आवाज कपिल देखता है कि शानो बालतनी में खड़ी हुई होती है, जैसे ही कपिल दर के मारे उससे लिपटने के लिए बढ़ता है, शालू एक दम से गायब हो जाती है और कपिल पहाड से नीचे गिर जाता है. उसकी मौत हो जाती है अगले दिन उसकी लाश पहाड से बरामद होती है इंस्पेक्टर रंदीप सिंग को तहकीका करने की जिम्मेदारी मिलती है उस लाश के पोस्ट मार्थम रिपोर्ट के मुताबिक कपिल मौत से पहले उसकी धड़कन काफी तेज चल रही होती है मैनेजर से इंस्पेक्टर CCTV कैमरे की फुटेज मांगता है परन्तु वह रेकॉर्डिंग देखकर परेशान हो जाता है CCTV कैमरे में शालू की कोई फोटो नहीं दिख रही होती इंस्पेक्टर को यह मैनेजर की चा लगती है इंस्पेक्टर कपिल के घर पर उसकी मौत की खबर लेकर पहुचता है सभी परिवार वाले आहत हो जाते हैं इसी वक्त कपिल का भाई इंस्पेक्टर से शानू के बारे में पूछता है इंस्पेक्टर कहता है कि कमरे में तो हमें कोई नहीं मिला सब घरवाने कहते हैं कि कपिल और शालू का हाल ही में विवा हुआ था इंस्पेक्टर ने उन्हें शालू के परिजनों को फोन करने को कहा इंस्पेक्टर को फिर पता चला कि शालू का तो कोई है ही नहीं वह कॉलिज में भी पता करने गया तो पता चला कि कॉलिज में शालू नाम की कोई लड़की ने कभी एडमिशन ही नहीं लिया था वह वाकई में एक भूत थी